Hello friends, welcome to Medbio Gyan once again. Friends, अगर आप लोग बहुत लंबे समय से एलोपैथिक मेडिसिन ले रहे हैं जिनका आप लोगों को पता लग गया है कि उनसे हमारी किडनी पर बहुत सारे असर पड़ता है, लीवर पर बहुत सारा असर पड़ता है और हमारी ओवरऑल हेल्थ को भी भाई पेन किलर्स या फिर दर्द निवारक दवाइयाँ हमको नुकसान करती हैं। क्योंकि फ्रेंड्स आजकल सब लोग इतना अवेयर हो गए हैं कि सबको पता है कि जो पेन किलर्स हैं, दर्द निवारक दवाइयाँ हैं, उनसे हमें काफ़ी सारे साइड इफेक्ट्स होते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं उन पेन किलर्स के बारे में जो कि बहुत ज़्यादा सेफ हैं, आपको कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं करेंगी और आप लोगों को पेन भी रिलीफ देंगी, आपके लिए दर्द निवारक के रूप में ही बहुत अच्छी साबित बाय मेडिसिन होती हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले समझते हैं कि दर्द कितने टाइप्स के होते हैं। तो फ्रेंड्स काफ़ी सारे टाइप्स के दर्द होते हैं, चाहे वह रेडिएटिंग पेन हो, मतलब कि एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो रहा हो पेन, या फिर न्यूरल्जिक पेन हो रहा हो, नसों का दर्द हो, इसी के साथ मस्कुलर पेन हो, मतलब कि periods में जो दर्द होता है, या फिर कोई मसल्स खिंच गई है वो मसल का पेन है, ट्रोमेटिक पेन है, कोई पहले चोट लग गई हो उस टाइप का पेन है, बहुत लंबे समय से कोई क्रॉनिक पेन है, एक्यूट पेन है, फिब्राइल पेन है, मतलब कि बुखार के साथ पेन हो रहा है, दर्द हो रहा है आपकी पूरी बॉडी में, या फिर पोस्ट फिब्राइल पेन है, बुखार तो ठीक हो गया है लेकिन उसके बाद आपको पेन हो रहा है। तो फ्रेंड्स इस सब के बारे में हम जानकारी लेंगे कि कौन सी वह सेफेस्ट पेन किलर हैं जो कि आपको कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं देंगी, ना ही आपकी किडनी पर असर डालेंगी वह, ना ही आपके लीवर पर असर डालेंगी और आपकी ना ही उन मेडिसिन की आप लोगों को लत लगेगी। तो चलिए फ्रेंड्स इस अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हमारी मुलाकात पहली बार हो रही है तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम बहुत अच्छी वीडियोस आपके लिए बनाते हैं, बहुत रिसर्च करके बनाते हैं, जो कि आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इस अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स इस वीडियो को शुरू करने के पहले मैं आप लोगों को एक बात क्लियरली बता देना चाहता हूं कि जो मैं आप लोगों को इस वीडियो में मेडिसिन बताऊंगा वह कोई भी प्रकार का ट्रीटमेंट नहीं है। मतलब कि अगर आप लोग सोचें कि इनको हम बहुत लंबे समय तक ले सकते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग इनको इमरजेंसी में अपने घर पर रख सकते हैं। अगर आपको बार बार किसी प्रकार का पेन होता है तो आप लोग इनको कभी-कभी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप लोगों को दर्द बना रहता है तो प्लीज़ आप किसी डॉक्टर के पास, जो आपके नज़दीकी डॉक्टर हैं, या फिर नीचे दिए गए नंबर पर हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और हमसे प्रॉपर ट्रीटमेंट ले सकते हैं उस दर्द के कारण का। मतलब कि दर्द क्यों हो रहा है उसका एक कारण होता है। लाइक periods का अगर बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है तो समझ जाइए आप लोगों की उन महिलाओं को डिसमेनोरिया है, मतलब कि periods में दर्द की शिकायत है और उसका एक प्रॉपर अलग से ट्रीटमेंट होता है। दर्द निवारक दवाइयाँ लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स यह सेफ तो है, लेकिन इसी के साथ आप लोगों को यह भी समझना पड़ेगा कि इनको लंबे समय तक नहीं लेना है, बस कभी इमरजेंसी कंडीशन हो तो आप लोग इनको ले लीजिए। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम समझते हैं मस्कुलर पेन के बारे में कौन कौन सी मेडिसिन बेनिफिशियल हैं। तो फ्रेंड्स मस्कुलर पेन मतलब कि किसी भी टाइप के मसल का पेन, लाइक आपने एक्सरसाइज किया फिर कुछ भारी भरकम चीज उठा ली और आपकी बाइसेप में दर्द होने लगा है, ये एक मसल है, इसमें दर्द होने लगा है, या फिर आप लोगों ने अचानक से थोड़ा सा भाग लिया है, फिर कुछ ज़्यादा काम कर लिया है, आपके पैरों में दर्द करने लगा है, आपकी एड़ियों में दर्द करने लगा है, आपकी थाइस में मतलब कि जांघों में दर्द करने लगा है, या फिर आपको किसी भी टाइप की मसल्स में दर्द करने लगा है, तो फ्रेंड्स यह होता है मस्कुलर पेन। तो फ्रेंड्स उस मेडिसिन का नाम है जो कि मस्कुलर पेन में आप लोगों को लेना है, वह आती है स्वावे कंपनी की अल्फा एमपी। आप लोगों को स्वावे कंपनी की अल्फा एमपी को 10 बूंद हाफ कप ऑफ वाटर कुनकुने पानी में आप लोग ले सकते हैं। आप लोग चाहें तो नॉर्मल पानी में भी ले सकते हैं। हाफ कप कुनकुने पानी में आप लोगों को इसकी 10 बूंद डालनी है और इसको दिन में 3 बार ले लेना है। आप लोगों को देखने को मिलेगा कि आपका दर्द कम हो गया है। इसी के साथ साथ अगर आप लोग चाहें तो अगर आप लोगों को बहुत ज़्यादा सीवियर पेन हो रहा है तो आप लोग इसको हर 2 घंटे में भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स मैं आप लोगों को फिर से रिपीट करता हूँ कि यह किसी प्रकार का ट्रीटमेंट नहीं है। अगर आप लोगों को एमरजेंसी में चाहिए तो आप लोग इसको ले सकते हैं। अगर आप लोगों को लंबे समय तक दर्द बना रहता है तो प्लीज़ अपने नज़दीकी कोई भी होम्योपैथिक डॉक्टर के पास जरूर दिखवाइए, या फिर आप लोग नीचे दिए गए नंबर पर हमसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स दूसरे टाइप का पेन है न्यूरल्जिक पेन। तो फ्रेंड्स अगर कोई भी ओल्ड एज पर्सन है, बूढ़े लोग हैं, उनको सर्वाइकल का पेन है, या फिर जवान लोग भी आजकल देखने को मिलते हैं कि उनको सर्वाइकल पेन है, लंबर पेन है, पीठ में बहुत ज़्यादा दुख रहा है, गर्दन में बहुत ज़्यादा दुख रहा है, और इसी के साथ साथ उन लोगों को किसी भी टाइप का रेडिएटिंग पेन है, एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है, इधर से लेके इधर तक पेन हो रहा है, इधर से लेके इधर तक पेन हो रहा है, रेडिएट हो रहा है पेन, लंबे कोई दूरी कवर कर रहा है और ऐसा टाइप का पेन हो रहा है, तो आप लोग भार्गव फाइटोलैब का स्पॉन्डेंट ड्रॉप्स ले सकते हैं। इसको भी आपको उसी तरीके से लेना है कि 10 ड्रॉप आप लीजिए हाफ कप ऑफ वाटर में, और आप लोग इसको इमरजेंसी कंडीशन में दिन में दो दो घंटे में रिपीट कर सकते हैं, या फिर आप लोगों को लगता है कि इतनी ज़्यादा सीवियरिटी नहीं है, बहुत ज़्यादा दर्द नहीं हो रहा, तो दिन में आप लोग 3 बार लेंगे तो आप लोगों को इसके बेनिफिट्स मिलेंगे। फ्रेंड्स इसी के साथ तीसरे टाइप का पेन आता है ट्रॉमेटिक पेन। अगर आप लोगों का कभी पैर मोच गया हो और वो दर्द करने लगा हो, या फिर आप लोगों को कोई चोट लग गई हो उसका दर्द हो, और अगर आप लोग नज़दीकी डॉक्टर के पास नहीं जा रहे हैं, फिर किसी डॉक्टर की सलाह नहीं ले पा रहे हैं आप लोग किसी कारणवश, तो आप लोग रैकवैक कंपनी का आर फिफ्टी फाइव लीजिए। इसको आप लोगों को 10 बूंद लेना है और दिन में सिर्फ आपको इसको 3 से लेकर 4 बार ही लेना है, बहुत ज़्यादा रिपीट नहीं करना है। और ध्यान रहे आप लोगों को इस मेडिसिन को 2 दिन से ज़्यादा नहीं लेना है, और आप लोगों को इसको एस ओ एस कंडीशन में लेना है, मतलब कि आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा हो तो आप लोग इस मेडिसिन को लीजिए, आप लोगों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे। इसके बाद आप लोग नज़दीकी डॉक्टर के पास जाकर जरूर दिखवाएं। फ्रेंड्स फोर्थ नंबर पर आता है जनरलाइज्ड पेन, मतलब कि आपका सिर दर्द हो रहा है, मतलब कि हेडेक कभी कभी होने लगता है किसी व्यक्ति का, हेडेक हो रहा है, कमर में दर्द हो रहा है, फिर किसी भी टाइप का जनरलाइज्ड पेन हो रहा है, मतलब किसी भी एक पर्टिकुलर जगह पे आप लोगों को नहीं समझ आ रहा है कि किस टाइप का पेन है, सिर दर्द हो या फिर कोई भी प्रकार का दर्द हो, तो आप लोग रैकवैक का आर एट्टी वन ले सकते हैं। इसको भी आप लोगों को 10 बूंद लेना है हाफ कप ऑफ वाटर में, टी डी एस में, मतलब कि दिन में तीन बार, या फिर आप लोग रिपीट कर सकते हैं इसको दो दो घंटे में। फ्रेंड्स, जो मैंने आपको इसके पहले बताया था रैकवैक कंपनी का आर फिफ्टी फाइव, वह आप लोगों को घर में ज़रूर रखना है, क्योंकि वह हर टाइप के पेन में आप लोग ले सकते हैं और इसी के साथ साथ वह हर टाइप के पेन में आपको असर करेगी और आप लोगों को बेनिफिट्स देगी। फ्रेंड्स, फिफ्थ टाइप का पेन होता है फेब्राइल या फिर पोस्ट फेब्राइल, मतलब कि बुखार के समय पर दर्द या फिर बुखार के बाद का दर्द। मतलब कि बहुत सारे लोगों को दर्द रहता है कि बुखार आ गया है तब भी दर्द रह रहा है। इसी के साथ अगर बहुत लंबे समय तक बुखार रहा है और उसके बाद भी हाथ पैरों का दर्द नहीं आ रहा है, बुखार तो ठीक हो गया है पर उसके बाद सही नहीं हो रहा है, तो फ्रेंड्स आप लोग एस बी एल कंपनी का एकेनिल खरीद सकते हैं और उसकी भी दस बूंद आप लोगों को लेना है भाई, आधे कप वाटर में इसको दिन में तीन बार ले सकते हैं। आप लोग देखेंगे कि दो दिन में आपका पेन ठीक हो गया है। मैं फिर से आप लोगों को बोल रहा हूँ कि अगर आप लोगों को दर्द में आराम नहीं मिलता है या फिर बहुत लंबे समय तक दर्द बना रहता है और कोई भी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो अपने नियर बाई डॉक्टर को दिखवाइए या फिर हमसे भी आप लोग कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को यह सेफेस्ट ड्रग्स के बारे में पूरी की पूरी जानकारी मिल गई होगी। अभी भी आपकी कोई भी क्वेरी से कोई भी डाउट है तो आप लोग हमसे क्वेरीज पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। और इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो, अगर नॉलेजेबल लगा तो प्लीज़ एक लाइक देना बिल्कुल मत भूलिए। और जो आपके फ्रेंड्स फैमिली मेंबर्स बहुत लंबे समय से पेन किलर्स खा रहे हैं और अपनी किडनीज को ख़राब कर रहे हैं तो उनके साथ प्लीज़ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। चलिए फ्रेंड्स, अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत माँ।